नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, भगवान गणेश जी प्रथम पूज्य देवता हैं। किसी भी धार्मिक कार्य में, किसी भी अनुष्ठान में हम सर्वप्रथम भगवान गणेश की पूजा करते हैं। क्यों करते हैं? इसलिए करते हैं कि अगर हम कोई भी अनुष्ठान कर रहे हैं, कोई भी मांगलिक कार्य कर रहे हैं, उस मांगलिक कार्य में किसी भी प्रकार की कोई बाधा ना आए तो समस्त प्रकार की बाधाएं दूर करने वाले होते हैं भगवान गणेश जी। समस्त प्रकार के संकटों से मुक्ति दिलाते हैं भगवान गणेश जी, क्योंकि विघ्नहर्ता कहा गया है, संकट मोचन कहा गया है उनको। और कोई भी आपके मन में इच्छा हो, कोई भी आपके कामना हो, भगवान गणेश की अगर आप पूजा करते हैं, उनसे प्रार्थना करते हैं, तो वह आपकी कामना बहुत ही शीघ्र गणेश जी पूर्ण कर देते हैं। चाहे आपके विवाह में कोई बाधा हो या फिर आपके संतान प्राप्ति में कोई बाधा हो, आपको धन का अभाव है, कर्ज से घिरे हुए हैं, अगर आपकी स्मरण शक्ति कमजोर है, शिक्षा में आपको सफलता नहीं मिल रही है, व्यापार में आपको सफलता नहीं मिल रही है, या फिर नौकरी में आपको सफलता नहीं मिल रही है, किसी भी प्रकार की आपकी जो भी परेशानी है, उन सभी परेशानियों को दूर करते हैं भगवान गणेश जी। दोस्तों, बुधवार के दिन गणेश गायत्री मंत्र का जाप अगर 108 बार कर लेते हैं तो आपके जीवन में आने वाला कोई भी विघ्न हो, कोई भी बाधा हो आपके कार्यों में आ रही है, आपके जीवन में किसी भी प्रकार का कोई संकट है, कोई भी ऐसी मुसीबत है, उन सभी प्रकार के विघ्न बाधाओं से, संकटों से, मुसीबतों से आपकी रक्षा करते हैं भगवान गणेश जी। और किसी भी प्रकार की आपकी कामना है, कोई भी आपके मन में इच्छा है, अगर आप बुधवार के दिन भगवान गणेश जी की पूजा आराधना करें, गणेश गायत्री मंत्र का एक माला जाप कर ले, उसके बाद अपने मन की इच्छा भगवान से कहें, शीघ्र ही भगवान गणेश की कृपा से आपके मन की इच्छा पूर्ण हो जाती है। जब हम प्रतिदिन भी पूजा करते हैं अपने घर में, तब भी आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि सबसे पहले हमें गणेश जी की पूजा करनी चाहिए। जैसे स्नान के बाद आप सूर्य देव को जल अर्पित करें, उसके बाद जब आप अपने घर के मंदिर में जाते हैं नित्य पूजा के लिए, तो सर्वप्रथम भगवान गणेश की पूजा करें, उनके मंत्र का जाप करें, उनकी आराधना करें, उसके बाद बाकी सभी देवताओं की पूजा कर दें। पंचदेव में स्मरण किए जाते हैं सर्वप्रथम भगवान गणेश जी। प्रातःकाल उठकर अगर आप सर्वप्रथम अपने बिस्तर पर ही बैठे बैठे गणेश जी का स्मरण करते हैं, जैसे कि आप सोकर उठें और सर्वप्रथम अपने हाथों के दर्शन करें, उसके बाद भगवान गणेश जी का स्मरण करें। इससे आपके जीवन में या आपके दिन भर के कार्यों में किसी भी प्रकार की अगर कोई बाधा आ रही है, वह दूर हो जाती है। भगवान गणेश के स्मरण मात्र से ही समस्त प्रकार की विघ्न बाधाएं दूर हो जाती है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं बुधवार के दिन की पूजा के बारे में, क्योंकि बुधवार का दिन भगवान गणेश जी का विशेष दिन होता है। वैसे हम प्रतिदिन भगवान गणेश जी की पूजा आराधना करते हैं, लेकिन बुधवार के दिन आप विशेष रूप से भगवान गणेश जी की पूजा आराधना करें, क्योंकि यह दिन भगवान गणेश जी को समर्पित है। बुधवार के दिन भगवान गणेश जी की विधि विधान से अगर हम पूजा करते हैं, प्रार्थना करते हैं, तो समस्त प्रकार की जो हमारी कामनाएं होती हैं भगवान गणेश जी की कृपा से पूर्ण हो जाती है। तो आज हम बात करने वाले हैं किस तरह से बुधवार के दिन आप गणेश जी की आराधना करें, जिससे कि आपके मन की कोई भी इच्छा हो वह तुरंत ही भगवान गणेश जी की कृपा से पूर्ण हो जाए। बुधवार के दिन अगर आप विशेष रूप से सात बुधवार लगातार इस तरह से पूजा करते हैं, जैसे हम बताने वाले हैं तो इस पूजा से आपके मन की कोई भी इच्छा हो, भगवान गणेश जी उसे पूर्ण करते हैं या फिर उसे पूर्ण करने के रास्ते आपको मिलने लग जाते हैं। क्योंकि भगवान गणेश जी आपके जीवन में सफलता के लिए, आपके कार्यों में सफलता के लिए आपको रास्ता दिखाते हैं और आपके मन की जो भी इच्छा है उसे पूर्ण कैसे करना है, इसके लिए भगवान गणेश आपको रास्ता दिखाते हैं और फिर शीघ्र ही आपके मन की इच्छा पूर्ण होती है। किसी भी प्रकार के संकट से आप गुजर रहे हैं तो इस तरह से आपको भगवान गणेश की पूजा विधि विधान से बुधवार के दिन करनी चाहिए और यह उपाय करना चाहिए। क्या करना चाहिए जानने के लिए वीडियो को जरूर देखें और आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं भगवान गणेश के बुधवार की पूजा विधि के बारे में। जैसे कि आपको किसी भी प्रकार की कामना है, आप प्रातःकाल जल्दी उठें और अपने मन में भगवान गणेश जी का स्मरण करें। आपके मन की जो इच्छा है भगवान गणेश जी से प्रार्थना करते हुए कहें कि आप इस प्रकार की परेशानी से परेशान हैं। मान लीजिए कि आपको धन की कामना है, आप कर्ज में घिरे हैं, संतान की कामना है आपको, या फिर आपके विवाह में बाधाएं आ रही हैं, आपकी कोई भी कामना हो सकती है। आप किसी भी कामना के लिए भगवान गणेश जी की आराधना करें। उस वक्त जब आप सोकर उठते हैं, सर्वप्रथम भगवान गणेश का स्मरण करते हुए अपनी कामना भगवान से कहें और उनसे प्रार्थना करें कि आज से मैं आपकी विशेष पूजा शुरू करने जा रहा हूँ, प्रार्थना करने जा रहा हूँ, तो मेरी जो भी परेशानी है उसे दूर करे। उसके बाद आप स्नान इत्यादि कर ले। स्नान आदि करने के बाद आपको साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करने हैं और भगवान गणेश जी की पूजा करनी है। तो भगवान गणेश जी की पूजा के लिए आप चाहे तो अगर आपके आसपास कोई गणेश मंदिर है तो वहां जाकर भी भगवान गणेश जी की विधि विधान से पूजा कर सकते हैं। नहीं तो आप अपने ही घर में भगवान गणेश जी की जो मूर्ति है या अगर आपके घर में कोई विग्रह स्थापित है, क्योंकि विग्रह की पूजा का विशेष महत्व होता है। भगवान गणेश की विग्रह अगर आपके घर में है तो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। आप उसका अभिषेक करके विधि विधान से पूजा करते हैं। लेकिन अगर विग्रह नहीं है तो आप तस्वीर पर भी या कोई भगवान गणेश जी की फोटो भी हो, उनको भी आप अपने घर के मंदिर में स्थापित कर सकते हैं और विधि विधान से उनकी पूजा कर सकते हैं। पूजा कैसे करनी है? अगर विग्रह है तो आप गंगा जल से अभिषेक कर सकते हैं, जल से अभिषेक कर सकते हैं या फिर आप कच्चे दूध से या पंचामृत से अभिषेक कर सकते हैं, जैसे कि आपकी उपलब्धता है। अगर पंचामृत है जैसे दूध, दही, शक्कर, शहद, घी, तो यह सभी वस्तुएं मिलाकर भगवान गणेश का अभिषेक करें। उसके बाद आपको जल, गंगा जल से अभिषेक करना है। भगवान गणेश को पीले वस्त्र अर्पित करें, पीले वस्त्र धारण करें। भगवान गणेश को इत्र अर्पित करें। इत्र अर्पित करना बहुत श्रेष्ठ होता है। देखिए, पूजा में जितने भी सामग्री आप अर्पित कर रहे हैं, ये एक एक सामग्री आपकी कामनाओं को पूर्ण करती है। इसलिए व्यवस्था रखें कि भगवान गणेश की पूजा कर रहे हैं या किसी भी देवी देवता की पूजा कर रहे हैं तो सामग्रियां आप उपलब्ध करवाएं।
अगर संभव हो तो इत्र अर्पित करने के बाद आपको यज्ञोपति अर्पित करना है, यानी कि पीला जनेऊ भगवान गणेश को अर्पित करें। शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करें, वहाँ पर सुगंधित धूप जलाए, पीले पुष्पों की माला अर्पित करें। आंकड़े का फूल भी भगवान को बहुत प्रिय है, तो अगर आप आंकड़े का फूल अर्पित करते हैं तो इससे भी आपके मन की इच्छाएं पूर्ण होती है। पूजा के समय आपको भगवान गणेश की पूजा में पीले पुष्पों की माला अर्पित करनी है और दुर्वा अर्पित करनी है। दुर्वा अपनी उपलब्धता के अनुसार अर्पित करें। अगर आपके पास पांच दुर्वा है तो आप पांच दुर्वा भी अर्पित कर सकते हैं, या फिर अगर मिल जाए तो ग्यारह इक्कीस इस तरह से दुर्वा लेकर उनकी माला बना ले और वह माला आप भगवान गणेश को अर्पित करें तो शीघ्र आपके मन की इच्छाएं पूर्ण होती है। भगवान गणेश को हल्दी और सिंदूर का तिलक लगाए और अक्षत का तिलक भी भगवान गणेश के मस्तक पर जरूर लगाना चाहिए। अक्षत का तिलक जब हम भगवान गणेश के मस्तक पर लगाते हैं, अक्षत मतलब जो चावल होते हैं उसके टुकड़े नहीं होने चाहिए, साबुत चावल होने चाहिए। तो वह चावल थोड़ा सा गीला कर ले और भगवान गणेश के मस्तक पर लगा दे। इससे क्या होता है, अक्षत लगाने से आपके जीवन में किसी भी प्रकार का संकट तो दूर होता है, समृद्धि की भी प्राप्ति होती है, सुख की प्राप्ति होती है। पूजा करते समय भगवान गणेश के मस्तक पर अक्षत भी जरूर लगाने चाहिए। इस दिन पीले रंग के मोदक भी भगवान को अर्पित करने चाहिए। बहुत खुश होते हैं भगवान, बहुत प्रसन्न होते हैं जब हम उन्हें उनकी पसंद की कोई भी चीज अर्पित करते हैं। बुधवार के दिन भगवान गणेश को अगर आप साबुत मूंग अर्पित करें, जब पूजा कर रहे हैं विशेष रूप से तो साबुत मूंग ले आए। साबुत मूंग होनी चाहिए, टुकड़े ना हो तो थोड़े से साबुत मूंग आप भगवान गणेश के चरणों में अर्पित करें। और आपको एक विशेष प्रसाद बनाना है। प्रसाद क्या बनाना है? धनिया का चूरमा। धनिया समृद्धि कारक होता है। धनिया का मतलब एक तरीके से धन ही प्राप्ति होती है। जैसे कि हम धनतेरस पर भी धनिया की पूजा करते हैं, धनिया की खरीदारी करते हैं, तो थोड़ा सा धनिया लेना है, उसको थोड़ा सा भून लीजिए और घी और चीनी मिलाकर उसका चूरमा बना लीजिए और वह भोग स्वरूप भगवान गणेश को अर्पित करें। इस भोग से भगवान गणेश बहुत प्रसन्न होते हैं। यह भगवान को बहुत प्रिय है। अगर आप इस चूरमा का भोग लगाते हैं तो बहुत ही श्रेष्ठ है और बुधवार को आप भोग जरूर अर्पित करें। मोदक अगर आपके पास उपलब्ध हो तो मोदक का भोग लगाइए। अगर मोदक ना हो तो इसकी जगह पर आप कोई भी वस्तु जैसा कि जो आपके पास उपलब्ध हो, अगर बूंदी के लड्डू मिल जाते हैं या आपको मूंग दाल का लड्डू मिल जाता है, मार्केट से ले आए या फिर घर पर बना लें। दाल का हलवा भी आप भगवान को अर्पित कर सकते हैं। कोई भी भोग अर्पित करें, लेकिन मेन जो आपका प्रसाद, मुख्य प्रसाद हो, वो धनिया का चूरमा होना चाहिए। आप फलों का भोग भी भगवान गणेश को अर्पित करें और विधि विधान से भगवान गणेश की पूजा करें। जब आप भगवान गणेश की पूजा करते हैं, उनकी पूजा के समय आपको एक मंत्र जाप करना है। यह विशेष मंत्र है जिसका जाप से आपको धन की प्राप्ति होती है और आपके मन की कोई भी इच्छा हो, भगवान गणेश की इस प्रकार से आराधना करने से आपकी वह कामना पूर्ण होती है। मंत्र है ओम नमो भगवते गजानने, ओम नमो भगवते गजानने।
इस मंत्र का जाप आप कम से कम 108 बार करें। अगर आपके पास समय हो तो 11 माला जप लीजिए, या फिर आप बहुत अधिक परेशानी में हैं तो आप हर बुधवार के दिन 11 माला का जाप कीजिए और ऐसे सात बुधवार लगातार करना है। सात बुधवार अगर आप यह लगातार कर लेते हैं तो यकीन मानिए भगवान गणेश की कृपा से आपके जीवन में किसी भी प्रकार का संकट हो वह दूर होने लगता है। आपके जीवन में सफलता के रास्ते खुलने लग जाएंगे। मन की जो भी इच्छाएं हैं जो आपने भगवान को कही हैं, आपकी इच्छा पूर्ण होने के रास्ते आपको दिखने लग जाएंगे। भगवान गणेश सभी प्रकार के सुखों को देने वाले हैं, विघ्न हर्ता है, संकट मोचन है और रिद्धि सिद्धि के दाता है। सिर्फ एकमात्र भगवान गणेश की आराधना से ही हमें समस्त प्रकार की सिद्धियों की प्राप्ति हो जाती है, समस्त प्रकार की कामनाएं पूर्ण होती हैं। बुधवार के दिन भगवान गणेश को प्रसन्न करने के लिए आप गणेश अथर्वशीर्ष का भी पाठ कर सकते हैं और आप चाहें तो भगवान गणेश के मंत्र का जाप कर सकते हैं। संकट नाशन गणेश स्तोत्र का पाठ भी कर सकते हैं। या फिर अगर आपको संतान प्राप्ति की कामना है, जैसे कि बहुत समय हो गया है आपको कोई संतान नहीं है, या फिर पुत्र प्राप्ति की कामना हो तो आपको सनातन प्राप्ति का जो मंत्र होता है, जो स्तोत्र होता है, संतान गणपति स्तोत्र, वह अभी आप पढ़ सकते हैं। तो इससे संतान की प्राप्ति होती है, उत्तम संतान की प्राप्ति होती है। तो आप विशेष किसी भी कामना के लिए अलग से मंत्र जाप कर सकते हैं, लेकिन इस मंत्र का जाप आपको हर बुधवार को 108 बार जरूर करना है। और आप सिर्फ इस काम को करके देखें इस विधि से और बुधवार के दिन भगवान गणेश की पूजा करें तो आपके मन की कोई भी ऐसी इच्छा नहीं है जो भगवान पूरी ना करे। आपकी श्रद्धा अटूट होनी चाहिए, आपका विश्वास होना चाहिए कि भगवान गणेश से हम अपनी प्रार्थना कह रहे हैं और हमारी प्रार्थना अवश्य सुनी जाएगी। दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों को शेयर जरूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि आने वाला नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.